प्रोग्रामिंग सीखने के लिए हमारे चानल Learn Coding को सबस्क्राइब करें आज के इस वीडियो में हम आपको सिंपल सा एरे प्रोग्राम बनाके दिखाएंगे जिसमें हम क्या करेंगे एरे में मैक्सिमम और मिनिमम एलिमेंट आपको फाइंड करके दिखाएंगे तो सबसे पहले हम जो program बनाने वाले हैं उसमें हम देखेंगे कि maximum element कैसे found करते हैं array में तो हम आपको यहाँ पर समझा देते हैं माललो हमारे पास array है और इसका size हम run time में decide करेंगे कि क्या होगा ठीक है यहाँ पर लिख देते हैं size अभी हमें नहीं पता माललो हमने size ले लिया 5 तो अभी हम अगर 5 element input कर देते हैं तो अभी यहाँ पर output हमें क्या मिलना चाहिए हमें output मिलना चाहिए maximum element equal to 50 उसके बाद minimum element equal to 10 यह हमारा output होगा और इस side में यह हमारा input होगा तो यही simple requirement है उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा अगर आ गया हो तो चलिए coding start करते हैं सबसे पहले हमें काईरे बना रहे हैं integer type का यह नाम कहीं बना रहे हैं अभी इसका size हम कुछ नहीं रख रहे हैं क्योंकि इसका जो भी size होगा हम run time में decide करेंगे तो एक size variable भी बना लेते हैं और loop के लिए i variable हमारा रहेगा तो सबसे पहले हम क्या करेंगे आईरे का size के लिए एक value मागेंगे यहाँ पे लिखेंगे enter size of ira ira का size हम run time में जो भी value input करेंगे अपने size variable में यहाँ पे जो scan up function में लिखने वाले हैं उतना ही size array का बनेगा तो %d, address of size ठीक है Size में value input हो चुका है अब हमें क्या करना है अपने array में element input करना है तो element input करने के लिए हम for loop use करेंगे क्योंकि multiple value डालनी है single variable में तो यहाँ पे i का value 0 से start करेंगे i का use loop variable के लिए कर रहे हैं यह कहां तक जाएगा i less than size तक जाएगा Size तक इसलिए जा रहा क्योंकि हम जो भी यहाँ पे value input करेंगे हम चाहते हैं वहीं तक हमारा loop चले रूतना ही element array में input हो तो 0 से start हो रहा इसलिए less than size लिखे हैं i plus plus और यहाँ पे scan up function के अंदर क्या करेंगे for loop के अंदर scan up function लिखेंगे और यहाँ पे value को input ले लेंगे तो रिखेंगे % comma array i में value input लेंगे array i में value इसलिए input ले रहें जब i का value 0 रहेगा तो array 0 में element जाएगा जब i का value बढ़के 1 होगा तो array 1 में जाएगा इसी तरह से i का value बढ़ता रहेगा और array के सभी position में element input हो जाएगा element input होने के बाद array में जो पहला element होगा जो 0 position पे होगा उस element को हम एक variable में पहले ही store कर लेंगे उस variable का नाम यहां पर हम देते हैं max तो max variable अभी हमने बनाया नहीं है तो यहां पर बना देते हैं बना दिया अभी क्या करेंगे फिर से हम same for loop use करेंगे अपने elements को print करने के लिए लेकिन यहां पर हम एक condition देंगे लुप के अंदर अभी वह condition क्या होगा आयरे में maximum element निकालने वाला condition होगा तो यहां पर अगर हमारा आयरे आई greater होता है max से मतला max में जो आयरे 0 का value है अगर आयरे आई का value उससे बड़ा होता है तब क्या होना चाहिए तब यहां पर simple सा code होगा आयरे आई का जो भी value होगा हम उसको डाल देंगे max में ऐसा हम इसलिए कर रहे है क्योंकि जब आयरे आई का value बड़ा होगा तो वही greater value हम डाल देंगे max variable में तो max variable में सबसे greater value चल जाएगा ठीक है आपको समन्द में आ गया अभी हम क्या करेंगे इस loop के बाहर यहां पर अपने result को print करेंगे तो यहां पर लिखेंगे %d, max, max variable में ही maximum value आयरे का store हुआ है तो यहां पर एक message भी दे देते हैं मेसेज क्या होगा maximum value of array यह message हमने पास कर दिया अभी return 0 लिखेंगे एक एक लाइन हम dry run करके आपको समझाएंगे आपको चिंता बिल्कुल भी नहीं करना है कि प्रोगाम काम कैसे कर रहा है चलो इसे run करके देखते हैं तो यहां पर हमें एक error मिल रहा है array size missing in a बोड़ रहा array का size इस a variable में missing है इसका मतलब यह हुआ कि हम अपने array को c language में इस तरह से empty नहीं रख सकते यहां पर हमें कुछ न कुछ value देना होगा जैसे मैंने 100 दे दिया तो इसका मतलब यह हुआ कि हमारे array का maximum size 100 है यह 100 element ले सकता है लेकिन यह कितना element लेगा वह हम runtime में size variable से decide कर लेंगे ठीक है अभी चलो program को करते है run तो यहां पर zero error zero warning हो कर रहा है इसका मतलब program successfully अभी run हुआ है तो यहां पर सबसे पहले बोलेगा enter size of array तो हम size खुद decide करेंगे यहां पर अगर हम size decide करते है 5 इसका मतलब array में 5 element हम input कर सकते हैं अभी हम जो element input कर रहे है वह हम array में करने जा रहे ठीक है तो इसमें maximum element कौन सा है maximum element यह 50 है तो result क्या print हुआ है 50 ही print हुआ है आप यहां पर एक message लगा सकते हैं जिससे क्या हो कि आपको समझ में आए कि अब हमें क्या करना है array में value input करना है enter value in array यह message लगाने से पता हमें यह चलेगा कि हमें आप value array में input करनी है एक बार और run कराते हैं कुछ और result आपको दिखाते हैं size अभी हम ले लेते हैं जैसे size हमने ले लिया 8 8 element हम array में डाल सकते हैं enter value in array तो कुछ भी 8 element ले लो आपकी margin है तो देखो size हम run time में decide कर रहे किने run time में decide कर रहे हमने यहां पे size डाला 8 तो हम 8 element ही अपने array में input कर पाए और इसमें सबसे बड़ा element यह 89 था तो यह 89 print हो चुका है तो अभी चलो हम आपको dry run करके समझाते हैं यहां से लेके यहां का code कि यह काम कैसे कर रहा है सबसे पहले हमने अपने array में element input किया था 5 element वो क्या था 10 50 20 30 और 40 यह element हमने input किया था array के 5 position पे 0 1 2 3 4 यह position है जो हमने नीचे लिखा है तो यह element हम array i में input किये थे i के value जैसे जैसे बढ़ता गया था 4 look के अंदर का यह statement था तो सभी position पे element input हो चुका था element input होने के बाद हम array का 0 position का जो element है उसको max variable में store कर दिये थे तो array 0 पे देखो क्या है 10 है यानि max में 10 चला गया तो max का value यहां पे क्या हो गया 10 हो गया अभी यहां पे आते हैं for loop में starting में देखो i का value क्या है 0 है तो यहां पे लिख देते हैं i equal 0 condition हम देखेंगे क्या 0 less than 5 है condition true है क्योंकि i का value 0 है तो i के जगा पे condition है यह वाला इसी से maximum number find हो रहा वह क्या है आयरे आई greater max i का value 0 है इसका मतलब क्या array 0 max से बड़ा है तो array 0 में क्या है array 0 में देखो यहां पे 10 है यहां पे हम लिख सकते हैं क्या 10 greater max का value भी देखो यहां 10 है तो यह condition फॉल्स हो गया जैसे ही condition फॉल्स हुआ अभी यह अपना इफ का statement execute नहीं करेगा फिर से हम for loop में चलेंगे आई के value बढ़ेगा यह होगा वन तो condition हम क्या देंगे यहां पर one less than five क्या condition true है condition true है जब condition true है फिर हम इफ में आएंगे यहां पर condition देखेंगे आई आई के value one है इसका मतलब क्या एरे one max से बढ़ा है तो एरे one में देखो 50 है तो अभी हम यहां पर क्या लिख सकते हैं 50 greater max का value देखो अभी भी 10 है तो 50 greater 10 condition true जब condition true है तो अभी क्या होगा यहां पर यह वाला statement execute करेगा तो एरे आई के value max में जाएगा तो एरे आई के value one है इसका मतलब एरे one का value जो 50 है वो चला गया max variable में तो max का value यहां पर क्या हो गया अभी 50 हो गया ठीक है फिर क्या होगा हम for loop में चलेंगे i के value बढ़ाएंगे यह हो जाएगा कॉंडीशन क्या देखेंगे i less than 5 में हम कंडीशन देखेंगे क्या 2 less than 5 है condition true जब condition true है तो अभी हम iF में आएगे आई आई के value 2 ए तो i2 में कौन से element है यहां पर हम condition क्या दे सकते है condition हम दे सकते हैं क्या 20 20 greater max का वालू क्या है 50 है तो यहां पर 50 क्या यह कंडिशन होगारा ट्वेंटी ग्रेटर 50 है क्या यह कंडिशन फॉल्स हो घ्या जैसे ही कंडिशन फॉल्स हो गया अभी यह एक उप्ट नहीं करेगा प्रूप में आई का बालू बढ़ाएंगे आई का बालू अभी हो गया तो अभी यहां पर हम कंडिशन क्या देंगे क्या थाटी ग्रेटर माक्स से माक्स का वैलू 50 क्या ये ट्रू है ये कंडिशन पॉल से इफ एक्जिक्यूट नहीं करेगा लुप में चलते हैं आई के वैलू बढ़ा यह हो गया फोर तो अभी यहां पर प्जलोड इसना फाइब में आई के अबने फॉर यहां पर लीग सकते हैं क्या क्या फॉर brick ट्रू आए और यह फ्रमीति फॉन सेसे और फॉर में फॉर में और अब तो अब यह हम कंडिशन फॉल्स हुआ अपना यह इफ एक्जिक्यूट नहीं करेगा हम फॉर्लूप में चलेंगे आई के वैलू बढ़ाएंगे अभी यह वैलू हो गया हमारा फिप्टी ठीक है तो यहां पे हम कंडिशन फॉर्लूप में क्या देखेंगे आई लेस देख सकते हैं क्या फा मैक्स को प्रिंट किया हुआ है मैक्स का वैलू क्या है मैक्स का वैलू यहां पर देखें फिप्टी है तो यहां पर क्या प्रिंट होगा फिप्टी प्रिंट होगा तो आप मेरे में देख सकते हैं स्टार्टिंग में हमने एलिमेंट इंपूट किया था तो इसमें सबसे ब आप आयरे का maximum element find कर सकते हैं ड्रायरन आपको उम्मीद करते हैं समझ में आया है तो अभी चलिए हम आपको minimum element कैसे find करना है उसका program दिखाते हैं minimum element को find करने के लिए सबसे पहले हम variable का नाम रख देते हैं mean क्योंकि अभी minimum element find कर रहें इसलिए mean रख दे रहें यहां पर condition बदल देंगे greater than की जगा less than कर देंगे और variable हमारे पास अभी mean नाम का है और जो भी value आएगा mean variable में जाएगा इसका मतलब अगर array mean से छोटा होता है तो array का छोटा वाला value है mean variable में store कर रहें और यहां पर message change कर देंगे वो क्या होगा minimum value of array हमारा code ready है फिर से करते हैं इसको run तो यहां पर देखो एक error आया max element print है यहां पर हमें mean करना है तो यह छोटा मोटा error आप handle कर सकते हैं नीचे पढ़ सकते हैं बता देता है compiler तो देखो यह successfully run हो चुका है अभी यहां पर बोलेगा enter size of array तो हम size input करेंगे 6 डाल देते हैं इसका मतलब 6 element हम input कर सकते हैं तो यहां पर देखिए minimum element कौन सा print हुआ minimum element print हुआ है 6 क्योंकि हमने last में सबसे छोटा element डाल दिया 6 तो इस तरह से आप C language में program बना के maximum और minimum element array का find कर सकते हैं अभी आपको homework क्या है कि मैंने आपको पहले maximum दिखाया फिर minimum दिखाया आपको एक बार में ही ऐसे code लिखना है कि आपको यहां पर output में मिले maximum element of array minimum element of array दोनों result एक बार में ही आना चाहिए यह आपको करना है अगर वीडियो पसंद आया हो like करिए share करिए channel पर नहें subscribe कर दिजिए